Hello students, our today's topic is Telegram. Telegram हमने oldest methods of sending messages topic में किया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि हम इसे नेक्स्ट क्लासेस में करेंगे, ठीक है? तो आज हम देखेंगे कि Telegram होता क्या है। तो जैसे हम आज हमारे मैसेजेस सेंड करते हैं, एसएमएस, व्हाट्सएप, ये सारे ऐप्स का यूज़ करके जो हम मैसेज सेंड करते हैं, तो उस समय, पुराने समय में ये सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं थी, है ना? तब तो इवन मोबाइल फ़ोन्स भी नहीं होते थे। तो हमने ये पढ़ा था कि उस समय के लोग पोस्ट ऑफिस या तो फिर कोई सिग्नल्स दे के या तो फिर पैसेंजर पिजन के थ्रू अपने मैसेजेस को सेंड करते थे। बट जो इम्पोर्टेंट मैसेजेस थे वो Telegram के थ्रू भेजे जाते थे, जिससे वो Telegram के थ्रू जो मैसेज था वो जल्दी रिसीवर तक पहुंचता था। बट ये Telegram होता क्या है? So Telegram is used for urgent और एमरजेंसी मैसेजेस। जो अर्जेंट और बहुत ज़्यादा ज़रूरी मैसेजेस थे वो सेंड करने के लिए ही, सिर्फ वही सेंड करने के लिए Telegram का यूज़ उस समय के लोग करते थे। बट Telegram होती क्या है? Telegram एक टाइप है मैसेज का जिसे हम टेलीग्राफ के थ्रू सेंड करते हैं। किसके थ्रू? टेलीग्राफ। टेलीग्राफ एक मशीन होती है जिससे Telegram को भेजा जाता है। तो टेलीग्राफ एक मशीन है और इसका एक ऑफिस होता है, उस ऑफिस में जाके ही हम Telegram को सेंड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आज हम व्हाट्सएप मैसेज करते हैं, किसके थ्रू? ऐप्स होना चाहिए, पहले तो व्हाट्सएप वो ऐप होना चाहिए, है ना, और उसके अलावा हमारे पास मोबाइल फ़ोन होना चाहिए। लेकिन Telegram मैसेज जो था वो टेलीग्राफ के थ्रू भेजा जाता था, and telegraph is a machine. Okay, the message should be short and precise. One has to go to a telegraph office and write out the message and the address on a form which then sent through telegraph wires. अब देखो होता क्या था कि जो मैसेज Telegram में भेजे जाते थे वो शॉर्ट होने चाहिए, छोटे होने चाहिए। और अगर हमें कोई Telegram भेजना है, मीन्स कोई अर्जेंट मैसेज भेजनी है, तो हमें सबसे पहले टेल मतलब उन लोगों को टेलीग्राफ ऑफिस जाना पड़ता था और वहाँ पे वो लिख के देते थे, बताते थे कि क्या उन्हें मैसेज भेजना है, और फिर Telegram, टेलीग्राफ ऑफिस से वो मैसेज भेजा जाता था। बट Telegram जो था वो हम कहाँ भेज सकते थे? फॉर एग्जांपल यहाँ ये एक जगह है, ये एक जगह है, ठीक है, यहाँ पे एक टेलीग्राफ मशीन है, तो अब ये मैसेज यहाँ से यहाँ कैसे पहुँचेगा? तो टेलीग्राफ मशीन जो थी ये वायर से कनेक्टेड थी। मतलब जैसे आज मोबाइल फ़ोन विदाउट वायर है ना, वैसे तब नहीं था। जैसे पहले टेलीफोन थे तो टेलीफोन का कनेक्शन कैसे आता था? वायर्स के थ्रू आता था। तो यहाँ पे जो टेलीग्राफ था वो क्या था? वो भी वायर से कनेक्टेड थे। मतलब जहाँ तक ये वायर जाती थी वहीं तक वो अपना मैसेज जो है वो सेंड कर सकते थे। ठीक है, तो टेलीग्राफ मशीन से वायर्स लगी होती थी, मीन्स कि यहाँ पे सेंडर और यहाँ पे रिसीवर आपस में कनेक्ट थे थ्रू अ वायर। अगर वायर नहीं होती तो ये Telegram मैसेज नहीं जा पाता। मान लो यहाँ से हम इस वायर को डिस्कनेक्ट कर देंगे, यहाँ से डिस्कनेक्ट कर देंगे, तो ये मैसेज Telegram जो है, Telegram मैसेज सेंडर से रिसीवर तक नहीं पहुँच पाएगा। क्यों? क्योंकि Telegram मैसेज वायर्स के थ्रू चल के जाता है। ठीक है, मतलब जाता था। Okay, so a telegram can reach anywhere in the world in a short time, but it is more expensive as it is charge per word send. अब ये वायर्स तो उन्होंने हर एक जगह लगा ली थी उस समय, बट ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव था, महंगा था। क्यों? क्योंकि इसमें जितने ज़्यादा वर्ड्स लिखे जाते थे उतनी ज़्यादा इनको, अ, वहाँ पे, अ, पैसे जो हैं वो जमा करवाने पड़ते थे। ठीक है, एक word per word means one word के हिसाब से उनको वहाँ पे वो चार्ज करना पड़ता था, पैसे जो है उतने जमा करने पड़ते थे। तो इसीलिए Telegram के मैसेजेस शॉर्ट रखे जाते थे ताकि जिन जो उनको चार्ज है वो थोड़ा कम करना पड़े। ठीक है, तो ये था Telegram के बारे में। सो, यहाँ पे कुछ वर्ड्स हैं Telegram के बारे में जो आपने लिखने हैं अपने नोटबुक पे और इन्हें पढ़ना है। Telegram क्या है? Telegram is a message sent by a telegraph machine. Telegraph machine यहाँ पे आप ऐड कर दें, ठीक है। Then sender and receiver of telegrams were connected by a wire. जो मैंने आपको बताया कि वो वायर से जुड़े होते हैं, जहाँ जहाँ वायर होगी वहाँ वहाँ उनका Telegram पहुँचेगा, जहाँ वहाँ तक वो मैसेज सेंड होगा। Then telegram is more expensive as it charge per word send. ये बहुत एक्सपेंसिव है, क्यों? क्योंकि इसमें पर वर्ड के हिसाब से चार्ज लगते हैं, चार्जेस लगते हैं। ठीक है, तो आप अपनी नोटबुक पर लिखें। Okay, thank you.